तो the word Pharmacopeia is derived from Greek word ठीक है फार्मकॉप्या जो है derived किया गया है Greek word से आर हमागों करें तो बहागों में डिवाइट करें तो फार्मा कौँस मतलब क्या होती है हैं और द्रग कोपिया मतलब हो गई means to make तो सिंपल डेफिनेशन क्या है फार्माकोपिया की फार्माकोपिया इस दी फार्मुलेशन और पॉयंट करती हैं फिर उसके बाद यहbook को серд på प्रिख करती ए ठीक है तो हम अभी आए अप को किया किया-क्या उसमें यह एक्रतर एंटीवहित होती है लुहिए घ्रीज़ाा में children है फिर आते पर दूसरे पर कि इसमें sources भी होती है test भी होती है uses भी होती है doses भी होती है storage condition होती है तो इस पर देखे क्या हुआ कि पहले वाले में कि कि फार्माकोपिया में क्या होती है list होती है pharmaceutical substance की उनके formula जो है वो दिये जाती है जैसे की formulation और drugs दे जाती है जैसे की formula दे जाती है drugs की कैसे यह drugs बनानी है ठीक है तो अब अब इस पर यह हो गई description भी वो दी जाती है ठीक है ना उसमें दवा की description भी दी जाती है और उसके standard भी दी जाती है जो maintain की करना पड़ता है फार्माकोपिया में ठीक है तो अब आते है sources हो गई test uses doses and storage condition में क्या है कि और क्या दिया जाता है फार्माकोपिया में कि आप तो सबसे पहले देख लीजिए कि फार्माकोपिया में पहले कि pharmaceutical substances हो गई formulation हो गया description दिया गया standards दिया गया फिर sources हो गया test हो गया uses हो गया doses हो गया एं test कौन-कौन से perform किये गए है और उसका uses uses क्या-क्या है उस drug का कि वो कौन से use में किस काम के लिए दवा दी जाएगी ठीक है doses doses में कि कोई doses जो है form में available कौन सी doses form में available है जैसे कि solid हो गई liquid हो गई gases हो गई तो वो इस इस इसे जादा नहीं होनी चाहिए तो यह आपको ए underground जाएा आधा नहीं होने चाहिए और यह मॉस्टर से प्रोटेक्ट होनी चाहिए अब आते हैं हम लोग टाइपस ओफ फार्माकोपिया पर हम लोग आते हैं तो तो सम कुछ टाइपस देख लें फार्माकोपिया की ठीक है वैसे हर कंट्री की अपनी अलग-अलग फार्माकोपिया होती है जैसे कि चाइना की अलग हो गई जापान की अलग हो गई हंगरे की अलग हो गई ब्रजिल की अलग हो गई यह सब अलग-अलग हो गई लेकिन जो ज यह हम लोग तो अभी इसे इंडियन फार्मकोप्या को ब्रीफ में पढ़ेंगे पहले आप ब्रिटिस फार्मकोप्या जो पहले इस्टाब्लिश्ट हुई थी पब्लिश्ट हुई थी वह 1864 में हुई थी ठीक है और इसमें मोनोग्राम होती है अब आप बोलेंगे कि मोनोग्राम क्या होता है मनोग्राम मतलब होती है कि कि इसमें होती है और यह first published हुआ था 1967 में ठीक है monogram इसमें 2220 ठीक है तो हर country की अपनी अलग अलग फार्मकोपिया हो गई और यह जो फार्मकोपिया जो मैंने भी बताया यह ज्यादा यूज होती है ठीक है अब आते हैं हम लोग brief में इंडियन फार्मकोपिया के बारे में हम लोग परते हैं ठीक है इंडियन फार्मकोपिया पहले के प्रोसेस्स और प्रोसेस जी स्टार्ट हुई थी वह 1944 में हुई थी और वो कोड़ने आरें चोपरा ने क्या था अंडर दा चेर्मेंशीप कोड़ने आरें चोपरा इत कंटेंस अबाउट इंडियन फार्मकोपिया में 180 मोनोग्राम तो देखिए मैंने मोनोग्राम को डिफिनिशन लिख्या कि क्या है कि ड्रग पब्लिकेशन लेस कॉम्पोचिशन एंड वार्डिकेश तो पहला फॉर्स एडिशन ऑफ इंडियन फार्मकोपिया वस पब्लिष्ट इन 1955 under the chairmanship of Dr. बियन खोश्ट तो पहला फार्मकोपिया की जो बुख पब्लिष्ट हुई थी ठीक है इन 1955 में हुई थी ठीक है अंदर दी चियर्मेन शीप of dr. बिये गोश्ट जो सेकेंड जो एडिशन पब्लिश्ट हुई थी वह 1966 में हुई थी ठीक है थर्ड एडिशन जो ոुआ था मैं इंटीन हुआ एडिशान watched नाइंटीन इस चिक्स में डृवड सात में committed 2010 में सेवनपोज़ंचन 2014 में एइच्छन 2018 में मोङा था जो एड इस ले दिशन इंडियों ऑब दिखें पर अगर इंडिया में बना हुआ है तो वो कैसे दिखेगां आपको एंडियनसान दिखाता हूं यह देख्यें वह इंडियन्स फार्मकोपिया ऐसे दिखेगा देखिए एमॉक्सिसिलीन ट्राइध है आई पी तो यह जो है इंडिया में बना हुआ इंडियन फार्माकोपिया में ठीक है अगर यही जो जैसे कि आप एक्जांपल ले लिए कि अगर अमेरिका में बना हुआ होता तो यूएस पी लिखा रहता और यो यू य॥ और कंट्री में तो एहं टाइब फ्ररेंड्स मैंने आपको पशोंद आया है और समझ में आया है तो प्लीस कमेंड करें लाइक करें अन्सव्स्क्राइब करें धैSmith